हेलो एवरीवन, welcome back मेरे प्यारे बच्चों। सो, आज काफ़ी इंपॉर्टेंट सर्कुलर आपके लिए आया है, है ना, और आपने अभी तक सब कुछ पता ही कर लिया होगा, बट काफ़ी कुछ माइन्यूट चेंजेस हैं, माइन्यूट बातें हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जानना, जिन पे मैं थोड़ा सा अभी आ, उन पर लाइट डालने वाला हूँ, आप अच्छे से उनको समझो। JEE MAIN की डेट जो है वो रिवाइज हो गई है। आज नया सर्कुलर आया है जिसमें लिखा है कि कि उनको बार बार रिक्वेस्ट आई है कि सर हमारा जो JEE MAIN का एग्ज़ाम है वो बोर्ड के एग्ज़ाम से क्लैश हो रहा है। तो इसको देखते हुए एनटीए ने एक स्टेप लिया है कि जो आपके JEE MAIN के एग्ज़ाम सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल तक होने वाले थे, अभी क्या कर दिया है कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल से फोर्थ ऑफ मई तक आपके एग्ज़ाम होंगे। ठीक है, तो आप डेट्स देख सकते हो। तो एक वीक पीछे कर दिया है JEE MAIN का एग्ज़ाम। ठीक है, बट मुझे लगता है अभी भी ये बहुत सारे boards के एग्ज़ाम के साथ क्लैश हो गई, बट ये एक डिसीजन आया है, आप कमेंट सेक्शन में बताना कैसा डिसीजन है। इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट बातें और सर्कुलर में लिखी हैं जो शायद आपने अच्छे से नहीं पढ़ी हो। फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में आपको इंटीमेशन मिल जाएगा कि आपका किस सेंटर में एग्जाम होने वाला है। Second of week of April से आप अपना जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हो। और तीसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, जिन बच्चों ने अपना रजिस्ट्रेशन कर दिया है, ठीक है, जिन्होंने नहीं किया है वो बहुत ध्यान से सुन लें। अगर सर्कुलर नीचे पढ़ते हो आप स्टेबल के नीचे, तो वहाँ पर बहुत बड़ा बड़ा लिखा है कि करेक्शन करने का आपको कोई समय नहीं दिया जाएगा। आप जो भी अपना नाम, जो भी आप एड्रेस जो भी फिल कर रहे हैं, ठीक है, उसको सही से फिल करें। ठीक है, आप क्रॉस चेक करें, ठीक है, और आप साइबर कैफे पे जाके जो फिल कराते हो उनसे फिल ना कराने की बजाय खुद डिटेल्स भरें। ठीक है, आप उनको एक्स्ट्रा पैसे भी देते हो, फिर गलती भी हो जाती है। अपने बड़े भैया दीदी से फॉर्म फिल कराएं और फॉर्म फिल कराने के बाद उसको एक बार क्रॉस चेक कर लें सबमिट करने से पहले। ठीक है, डिक्लेरेशन के बारे में मैं बता चुका हूँ, कास्ट सर्टिफिकेट और सब के बारे में। अब बच्चे पूछ रहे हैं सर अगर फोर्थ ऑफ मई तक अपना फर्स्ट अटैम्प्ट जा रहा है, फिर सेकंड अटैम्प्ट भी मई में ही है, ऐसे तो पंद्रह बीस दिन का ही गैप हो रहा है सिर्फ हमारे सेकंड अटैम्प्ट और फर्स्ट अटैम्प्ट के बीच में, तो इससे तो बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो बेटा देखो, ऐसा हो सकता है, अभी ऑफिशियली कोई न्यूज़ न्यूज़ तो नहीं आई है कि सेकंड अटैम्प्ट की भी डेट शिफ्ट हो रही है, बट जहाँ तक मुझे लगता है कि इतना कम गैप एनटीए नहीं रखेगा, मिनिमम तीस दिन का गैप रखेगा फर्स्ट और सेकंड अटैम्प्ट के बीच में, है ना। तो सेकंड अटैम्प्ट की डेट भी शिफ्ट हो सकती है। अगेन ये कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है, बट जैसे ही कोई ऐसा न्यूज़ आएगा आपको बता दूंगा चैनल पे। ठीक है, मेरे हिसाब से इस बार बड़ा मतलब खिचड़ी सी पक गई है, मतलब बहुत हौच पौच हो गया है चीज़ों का। आपको कैसा लगता है कमेंट सेक्शन में बताना। और ये सब मेरे व्यूज़ हैं कि बच्चों को थोड़ा सा मतलब इस समय स्ट्रेस फ्री रहने की ज़्यादा ज़रूरत है, आपको अपने सब्जेक्ट पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। ठीक है, कोई भी ऐसी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आएगी आपको चैनल पे मिल रही होगी, ठीक है, तो जल्दी से अपना JEE MAIN का रजिस्ट्रेशन कर दो, जल्दबाजी में मत करना, बस अपनी डिटेल्स जो भी फर भर रहे हो उनको क्रॉस चेक जरूर कर लेना, फॉर्म खुद से भरो और गलतियां कम से कम करो, क्योंकि काउंसलिंग के टाइम पे फिर ये डॉक्यूमेंट्स दोबारा से क्रॉस चेक होते हैं, जो आपने भरा है और जो आपके डॉक्यूमेंट्स पे लिखा है वो दोबारा से क्रॉस चेक होता है, जिसमें फिर बाद में प्रॉब्लम आती है काउंसलिंग में। तो अगर आप सही सही फिल करोगे तो आपको बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी बेटा, ऑल द वेरी बेस्ट। आपके कैसे व्यूज़ हैं इस न्यूज़ को लेके आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Thank you.